एक गांव में मोहन नाम का किसान रहता था। इस दुनिया में वह बहुत गरीब था। उसके पास एक बहुत छोटा खेत था। उस छोटे से खेत में ही वह खेती करता था। वह जैसे तैसे अपने खेत में काम करता और मजदूरी करके अपना घर चला रहा था। एक दिन भयंकर गर्मी पड़ रही थी, फिर भी किसान रोजाना की तरह ही खेत में काम कर रहा था। उसे बहुत पसीना हो रहा था, फिर भी वो खेत में हल चला रहा था। उस दौरान खेत में जुताई करते वक्त हल के नीचे से एक लकड़ी का बक्सा निकला। उस किसान ने धीरे से बक्से को निकाला। वह कुछ समझ नहीं पाया कि इस बक्से में क्या है। केवल उसने बक्से को उठाकर खेत के बाहर मेड़ पर रखा दिया। उसने देखा कि यह बक्सा खाली है तो उसने अपनी दोपहर की रोटियां उसमें रख दी और वापस अपना काम करने लगा। थोड़ी देर बाद दोपहर में जब खाना खाने आया तो उसने देखा कि बक्से में बहुत सारी रोटियां थीं। उस किसान को बहुत आश्चर्य हुआ। किसान ने सोचा कि ये तो जादुई बक्सा है, उसमें जो भी चीज़ डालो वह कई गुना हो जाती है। जो भी वस्तु उस बक्से में डाल रहे थे वह कई गुना हो रही थी। उसने दोपहर का भोजन किया और फिर हल चलाने लगा। जब शाम को घर आया तो बक्से को अपने साथ ले आया। आज वह किसान बहुत खुश था, क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद अब उसकी गरीबी दूर हो सकती है। वह गरीब किसान एक धैर्य वाला व्यक्ति था। कभी भी उस बक्से से जरूरत से ज़्यादा सामान नहीं लेता था। कुछ दिनों बाद उस बक्से के बारे में गांव के जमींदार को पता चला। वह जमींदार एक लालची व्यक्ति था। उसने सोचा, मेरे जमींदारे में किसी भी जादुई वस्तु पर तो मेरा अधिकार होगा। जमींदार के कहने पर उसके आदमी उस किसान को पकड़कर ले आए। उस जमींदार ने किसको धमकाया और कहा कि तुम्हारा खेत मेरी जमींदारी का हिस्सा है, इसलिए उस बक्से पर मेरा अधिकार बनता है। जमींदार की बात सुनकर किसान डरते हुए बोला, मालिक भले ही जमींदारी आपकी है, लेकिन उस खेत पर खेती मैं करता हूं तो बक्से पर मेरा अधिकार है। जमींदार समझने लगा कि यह किसान ऐसे नहीं मानेगा। उसने किसान को धमकाया और उसके घर से बक्सा छीन लिया। किसान बेचारा रोता रह गया। बक्सा लेकर जमींदार खुश हो गया। जमींदार ने बक्से से बहुत सारी वस्तुएं हासिल कर ली और मजे कर रहा था। थोड़े दिन बाद कुछ लोगों ने जादुई बक्से के बारे में मंत्री जी को बता दिया। पहली बार तो मंत्री जी ने ध्यान नहीं दिया, लेकिन वापस कुछ दिनों बाद उन्होंने अपने एक आदमी को भेजकर बक्से की सच्चाई के बारे में पता करवाया। जब उस मंत्री जी के आदमी को बक्से की सच्चाई पता लग गई, तब उसने मंत्री जी को जाकर बताया। मंत्री जी ने तुरंत जमींदार को बुलाया और कहा, तुम्हारे पास जो बक्सा है वह तुरंत मुझे दे दो। जमींदार ने मंत्री जी से हाथ जोड़कर निवेदन किया कि कृपया बक्सा मेरे पास ही रहने दीजिए, उस पर मेरा अधिकार है। लेकिन मंत्री जी ने एक नहीं मानी और कहा कि यदि तुम मुझे नहीं दोगे तो मैं तुम्हारी जमींदारी समाप्त करवा दूंगा। जमींदार ने डरकर बक्सा सौंप दिया। उस बक्से को प्राप्त करने के बाद मंत्री और भी मस्त हो गया। अब तो विरोधियों को मंत्री की शिकायत करने का एक और अच्छा मौका मिल गया। विरोधियों ने मंत्री की शिकायत के साथ साथ बक्से की बात भी राजा को बता दी। राजा को जब पता चला कि यह बक्सा किसी गरीब किसान के खेत से मिला है, तब राजा तुरंत अपने सेनापति के साथ मंत्री के घर गया और मंत्री से कहा, पूरे देश की जमीन पर राजा का अधिकार होता है, इसलिए उस बक्से पर मेरा अधिकार है। तुरंत बक्सा राजमहल भिजवा दो। मंत्री ने तुरंत राजा की बात मान ली और सेनापति को बक्सा दिया।
उस राजा ने बक्से से सबसे पहले खजाने के धन को बढ़ाया और सुख सुविधाएं बढ़ाई। कुछ दिनों के बाद राजा को बक्से की चिंता होने लगी कि इसे कोई चुरा ना ले। राजा उस बक्से को हमेशा अपने साथ रखने लगा। एक दिन राजा ने सोचा, इस बक्से में ऐसा क्या है, आखिर इसका रहस्य पता किया जाए। उस बक्से का रहस्य जानने के लिए राजा उस बक्से में बैठ गया। बाहर निकला तो उसके जैसे अनेक राजा बाहर आ गए। लोग नहीं पहचान पा रहे थे कि असली राजा कौन है। सभी राजा राज्य करने के लिए आपस में लड़ने लगे। ये बात किसान को पता चली तो वह बहुत दुखी हुआ। उसने स्वयं को कोसा और विचार किया कि अगर मैं उस बक्से को जमीन में गाड़कर रख देता तो बहुत अच्छा होता। आपको कहानी अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।